कोरोना के मामले खत्म होते ही धीरे धीरे हिमाचल अनलॉक होने लगा है। बाजार, मॉल, जिम खुल चुके हैं। अब इंटरस्टेट बसें भी चलने शुरू हो चुकी हैं। शिक्षा संस्थान काफ़ी समय से बंद थे, लेकिन अब स्कूलों को भी खोलने के लिए रणनीति बनाई जा रही है। हिमाचल में कुछ कॉलेजों को खोलने की अनुमति भी दे दी गई है। सोलन के कंडाघाट में पॉलिटेक्निक कॉलेज खोल दिया गया है, जिसमें अब कई महीनों के बाद चहल पहल देखने को मिल रही है। जो कक्षाएँ सूनी और वीरान थी, अब वहाँ अब छात्राएँ पढ़ती दिख रही हैं, जिसे देखकर ऐसा प्रतीत होता है कि अब सब कुछ पहले की तरह सामान्य हो चला है। कॉलेज के प्राचार्य दिनेश बिंद्रा ने बताया कि कॉलेज में सभी तरह के एसओपी का ध्यान रखा जा रहा है। उनके संस्थान में सबसे बड़ी प्राथमिकता विद्यार्थियों की सुरक्षा है, जिसको ध्यान में रखा जा रहा है। कॉलेज के प्रधानाचार्य दिनेश बिंद्रा ने बताया कि उनका कॉलेज शुरू हो चुका है, हॉस्टल भी शुरू हो गए हैं। हॉस्टल में 31 छात्राएँ भी आ चुकी हैं और छात्राओं के आने के बाद और छात्राएँ आने की उम्मीद है। उन्होंने कहा कि स्कूल के विद्यार्थियों को विभिन्न चरणों में बुलाया जा रहा है। शुरुआती तौर पर अंतिम वर्ष के वरिष्ठ छात्राओं को बुलाया गया है। 8 जुलाई से द्वितीय वर्ष की छात्राएँ आएँगी। उसके बाद 8 जुलाई को अन्य छात्राओं को भी बुलाया जाएगा। 20 जुलाई से कॉलेज में परीक्षाएँ आरंभ हो जाएँगी। उन्होंने बताया कि उनके कॉलेज में सभी स्टाफ ने कोविड वैक्सीनेशन लगवा ली है और उन्हीं छात्रों को कॉलेज में अनुमति दी गई है जिन्होंने कोविड वैक्सीन लगा ली है।
आपके चैनल के माध्यम से ये बताना चाहता हूँ कि हमारे संस्थान 28 जून से शुरू हो गए थे और सारे जो हमारे स्टाफ वाले हैं वो सभी आ गए थे, सबने ज्वाइन किया था 28 जून को। और आज एक जुलाई को हमारे फाइनल ईयर के छात्रों ने भी ज्वाइन कर लिया है, अभी आ रहे हैं धीरे धीरे और ज़्यादातर छात्रों ने ज्वाइन कर लिया है। हमारे हॉस्टल भी शुरू हो गए हैं। हॉस्टल में इकतीस बच्चे आ गए हैं और अभी लंच तक और बच्चों के आने की संभावना है। तो हमारे जो, हमने जो सारा इंस्टीट्यूशन है उसको सैनिटाइज करवा दिया था बच्चों की ज्वाइनिंग से पहले। और हमने एक और ख़ास बात का ध्यान रखा कि जो हमारे संस्थान में जितने भी स्टाफ मेंबर्स हैं वो हंड्रेड परसेंट उन्होंने कोविड की वैक्सीन ले ली है, फ़र्स्ट डोज लिया है, किसी ने सेकंड डोज लिया है। और हमारे जो एलिजिबल बच्चे जो हैं, जो हमारे इंस्टीट्यूशन में आ रहे हैं, जो 18 प्लस हैं, उसमें भी 85 परसेंट से ज़्यादा बच्चे ऐसे हैं जिनको कि हमने वैक्सीनेशन करवा दिया है उनको बोल बोल के। तो और हमने अपना सारा जो इंस्टीट्यूशन है उसको भी हमने सैनिटाइज करवा दिया है और कोविड के जो भी नॉर्म्स हैं वो हम सारे फॉलो कर रहे हैं। बच्चों की जैसे वो इंस्टीट्यूशन में आते हैं उनकी थर्मल स्कैनिंग की जाती है और जगह जगह हमने पोस्टर्स भी लगाए हैं, उनको थोड़ा हम है ना गाइड भी करते हैं कि भी आपने सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करनी है और मास्क तो सभी लगाते ही हैं सारे बच्चे। तो आज से हमारे शुरू हो गए हैं और मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि हमारे जो है फ़ेज़ वाइज स्टूडेंट्स को बुलाया गया है। आज फाइनल ईयर के बच्चे आए हैं, आठ जुलाई को हमारे सेकेंड ईयर के बच्चे आएँगे और पंद्रह जुलाई से हमारे फ़र्स्ट ईयर के बच्चे भी संस्थान में आ जाएँगे।
जो फाइनल ईयर के बच्चे स्टूडेंट्स हैं उन उनके 20 तारीख से 20 जुलाई से उनके फाइनल पेपर शुरू हो रहे हैं और जो फ़र्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर हैं, उनके, उनका सेशन जुलाई के आखिर तक चलेगा और उनके जो एग्ज़ाम्स हैं वो अगस्त के फ़र्स्ट वीक में स्टार्ट हो जाएँगे।